ये क्वेश्चन मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया और मैं सबसे पहले हैट्स ऑफ करता हूँ राजकुमार आपको। अगर आप 10th पे हो और 10th में अगर आपके पास ऐसा जज्बा है तो वाकई बहुत आप मतलब मैं आपकी हिम्मत की दाद देना चाहता हूँ कि आप वाकई मतलब इंटरेस्टेड हो और मुझे बहुत खुशी है कि मतलब मेरे चैनल पे आपका कमेंट आया है। हेलो दोस्तों, मैं हूँ मोहम्मद तंजीम। दोस्तों आप लोग को यहाँ मैं तीन ऐसे क्वेश्चंस बताने जा रहा हूँ, उसके आंसर बताने जा रहा हूँ जो मैंने पूछे थे relevel से डायरेक्ट, उसको मैंने कनेक्ट किया था relevel के थ्रू और वहाँ से मुझे रिस्पांस मिला था। और ये तीनों क्वेश्चन मैंने सेलेक्ट करके ख़ास आप लोगों के बिहाफ पे ये पूछे थे मैंने relevel से, क्योंकि यही क्वेश्चंस मुझे रिपीटेडली और फ्रीक्वेंटली मुझे कमेंट बॉक्स में आ रहे थे। जो पहला क्वेश्चन है वो तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप यहाँ देख सकते हो। सबसे ज़्यादा इन लोगों ने पूछा है कि भाई मैं 12th class का हूँ या फिर मैं किसी और स्ट्रीम का हूँ, क्या मैं यहाँ पे दे सकता हूँ, relevel टेस्ट दे सकता हूँ, क्वालिफाई कर सकता हूँ। तो मैंने डायरेक्ट यहाँ पे relevel से पूछ ही लिया और मैंने पूछा कि I mean if suppose I am 12th pass candidate and I get qualified in relevel test, does any company will hire me after this. मतलब अगर मैं 12th class का हूँ, मैंने यहाँ पे अप्लाई कर दिया, relevel टेस्ट किया, दिया मैंने और उसको क्वालिफाई भी कर लिया, मेरे 700 से ऊपर स्कोर आ गए और मैं क्वालिफाई कर लिया, लेकिन जब इंटरव्यू आएगा, कंपनी का इंटरव्यू होगा, तो क्या मुझे वो कंपनियां लेंगी? तो उनका रिस्पांस देखिए यहाँ पे आया है कि इन्होंने साफ साफ बोला है, आप सभी के यहाँ पे डाउट क्लियर हो जाएंगे कि yes Tanzeem, candidates are getting placed based on their relevel score irrespective of their degrees और कॉलेज। मतलब यस, सबसे पहली चीज़ तो यस है, जिसमें आप सभी लोग को संतुष्टि मिल जानी चाहिए कि भाई यस, कंपनी आपको ज़रूर लेगी और कंपनी ये देखती है कि कैंडिडेट्स का जो क्या स्कोर है और स्कोर आता है आपके स्किल पे। इसका मतलब डायरेक्टली आपके स्किल के बेसिस पे आपका चॉइस हो रहा है, ना कि आपकी डिग्री पे, ना कि आपके कॉलेज के नेम पे। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ मुझे लगी दोस्तों और मैं ये चाहता था कि ये चीज़ आप लोग को शेयर करूँ। यहाँ पे कई सारे लोग निगेटिव सोचते हैं कि सर नहीं यार, जिसका कॉलेज का नाम बड़ा है, डिग्री उसकी बहुत अच्छी है, तो उसी का सिलेक्शन होगा, उसका एक्सपीरियंस ज़्यादा है। कुछ नहीं, अगर मैं बता रहा हूँ, आप अगर 12th पास हो या फिर किसी भी क्लास में हो, आप यहाँ जाके क्रैक कर लेते हो, कैसे भी क्रैक कर लेते हो, यहाँ पे 700 से ऊपर स्कोर आता है, कंपनी में इंटरव्यू भी दे देते हो सही से, तो आप यहाँ पे सिलेक्शन हो जाता है। यही चीज़ मैं आप लोग को यहाँ बताना चाह रहा था। दूसरा क्वेश्चन मैं आप लोग को जो दिखाना चाह रहा हूँ वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है और मैंने यहाँ पे पूछा था, काफ़ी सारे लोग इंग्लिश से घबराते हैं, तो इंग्लिश का मैंने पूछा था लोगों relevel से कि in further phases can we use Hindi if you are not comfortable to speak English. क्या हम बाद के फेजेज़ में इंग्लिश की जगह hindi बोल सकते हैं अगर हम इंग्लिश में कंफर्टेबल नहीं हैं? तो यहाँ इन्होंने क्लियरली कह दिया है कि I would like to inform you that rounds of the test will be administrated only in English language. सारे जितने भी राउंड्स हैं सारे के सारे इंग्लिश में होंगे। तो ये बिल्कुल क्लियरली साफ तौर पर relevel में बोला है कि सारे इंग्लिश में होंगे। अब मैं यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ ख़ासतौर से उनके लिए जो थोड़ा घबराते हैं इंग्लिश से और उनको इंग्लिश नहीं अच्छी आती, बेसिक आती है, तो मैं कहता हूँ आप ट्राई करिए इंग्लिश। आप आज नहीं कर पा रहे, कल नहीं कर पा रहे, और ये 10 टेस्ट दीजिए, आप 10 टेस्ट दोगे तो वही आपको पता चल जाएगा कि भाई वो कहना क्या चाह रहा है। इसी बहाने आपकी जो है इंग्लिश भी सही हो जाएगी और आप बेसिक इंग्लिश तो कम से कम वहाँ पे कर पाओगे। उसके बाद आप जो है बोलने की प्रैक्टिस कर लेना। तो इसमें ऐसा नहीं कि इसको देख के आप डर जाओ और उसको छोड़ दो। जब यहाँ ये अलाउ कर रहा है कि कोई भी यहाँ पे बच्चा भी आके यहाँ पे relevel दे सकता है, पास हो सकता है, तो आप क्यों नहीं कर सकते, ठीक है। 10 बार दो, 20 बार दो। तो ये मेरे क्या कहने का मतलब था कि यहाँ पर सारे इंग्लिश में ही आते हैं, इसमें डरने की बात नहीं है, ठीक है। तीसरा ये है कि अब यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा सा मुझे क्वेश्चन आया था कि भाई अगर मैंने पूछा relevel से कि currently the test are free, so will they be free in coming. अभी तो सभी को पता है भाई, ये किसी के पास जल्दी माइंड नहीं जाता है। जो पूछा है मुझे कमेंट में, मैं उसको बहुत काफ़ी अप्रिशिएट करना चाह रहा हूँ कि काफ़ी हट के सवाल है कि उन्होंने पूछा था कि अभी तो ये टेस्ट फ्री है, अभी लोग सभी लोग भागे दौड़ी करके यहाँ पे टेस्ट ले ले रहे हैं, सक्सेसफुल भी हो जा रहे हैं, लेकिन क्या ये 1-2 महीने बाद फ्री रहेगा? पता चला वहाँ पे पेड कर दिया, सारे लोग वहाँ से छट गए, भाग गए वहाँ से। तो यहाँ से इन्होंने बोला कि भाई मुझे अभी जो करंट डिटेल है उसी का मैं बता पाऊँगा, अगर आगे की फ्यूचर के बारे में जानकारी मैं नहीं दे सकता, सॉरी अबाउट it, ठीक है। तो ऐसा होना भी चाहिए, कंपनी का प्रोटोकॉल है, वो कॉन्फिडेंशियल डेटा फ्यूचर प्लान्स नहीं डिस्क्लोज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जहाँ तक मैं सोचता हूँ, जहाँ तक मेरी थिंकिंग है, वो यही है कि क्योंकि इनको अभी प्रॉफिट काफ़ी सारा हो रहा है तो ये पेड नहीं करेंगे, तो इस तरीके से करते हैं। लेकिन अभी क्योंकि फ्री में ही इनका जो भी कमीशन या जो भी बनता होगा डायरेक्ट कंपनी से लिंकअप है, वो काफ़ी ज़्यादा है। और ये स्टूडेंट को ही शुरू से इन्होंने इसमें जो है अट्रैक्ट किया है फ्री कोर्सेज पे, फ्री टेस्ट पे, तो ये मेरे ख्याल से अभी रहेगा, ठीक है। लॉन्ग टर्म में मुझे नहीं पता, हो सकता है अगर कोई अपडेट आएगा तो मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा। अब मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ दोस्तों, आप लोग को याद होगा कि जो मैंने प्रीवियस वीडियोस बनाई थी उसमें मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें आप लोग को 12 ऐसे चुनिंदा क्वेश्चंस ले आके आप लोग के सामने दिखाए थे जो बिल्कुल बेसिक थे लेकिन उतने ही इंपॉर्टेंट थे आपके सिलेक्शन के लिए, ठीक है। तो आप लोग अभी भी मैंने आप लोग के लिए 12 ऐसे क्वेश्चन सेलेक्ट करके रखे हैं, लेकिन ये काफ़ी डीप हैं। आप लोग सोचोगे कि भाई इधर भी क्या ये भी क्वेश्चन हो सकता है, मतलब ये अगर आप क्वेश्चन जानोगे तो आप लोग के लिए बहुत ईजी हो जाएगा relevel में आप लोग को अपीयर होना, टेस्ट देना, और भी आप लोग की कितनी भी समस्याएं आप कमेंट में पूछते हो वो सारी चीज़ें यहाँ पे आप सॉल्व होने जा रही हैं। तो एक एक करके सारी चीज़ें हम देख लेंगे। उससे पहले सबसे पहले आप लोग को thank you कि मैंने जितनी भी वीडियोस बनाई है relevel पे आप सभी लोग को उससे मदद मिल रही है, और मुझे तो इतनी खुशी हो रही है कि काफ़ी सारे लोग उसमें सेलेक्ट भी हुए हैं। इवन मैंने टेलीग्राम पे भी शेयर किया है, कमेंट में भी उनको पिन किया है, देख लेंगे आप। और तो मैं आप लोग से ये कहना चाह रहा हूँ, दो रिक्वेस्ट है मेरे पास कि आप लोगों से कि एक तो अगर आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट होते हो, ठीक है, तो उसके लिए सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेशंस है। और अगर आप सेलेक्ट होते हो तो मुझे ज़रूर <clears throat> comment box में मुझे बताइएगा और मैं आप लोग को उसमें पर्सनली आप लोग से टचअप करूँगा। आप टेलीग्राम पे भी मुझे कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। दूसरी रिक्वेस्ट ये है कि मैं आप लोग के जितने भी कमेंट्स हैं, तो मैं भी काफ़ी एफर्ट करता हूँ, मैं मेहनत कर रहा हूँ कि आप लोग के जितने भी क्वेश्चंस हैं, चाहे वो बिजनेस डेवलपमेंट टेस्ट का हो या फिर बिजनेस एनालिटिक्स का हो, APM का हो, फुल स्टैक डेवलपमेंट का हो, बैक एंड डेवलपमेंट का हो, फ्रंट एंड डेवलपर का हो, सबके क्वेश्चंस को मैं चाहता हूँ एक जगह कलेक्ट करना। तो आप लोगों में से जो भी कभी भी शेड्यूल करता है टेस्ट उसको देता है, तो आपकी मेमोरी में जो भी क्वेश्चन रहता है वो आप मुझे टेलीग्राम में शेयर करो। मैं कलेक्टिवली उसको रखूँगा और आपके सामने बेहतरीन तरीके से जितना मेरे पोटेंशियल है उतना मैं बेस्ट करके आपके सामने उन क्वेश्चंस को बताऊंगा, ताकि आप लोग को भी, सभी लोग को फ़ायदा हो, आप सभी लोग सेलेक्ट हो जाओ, ठीक है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर मारना, क्योंकि कई लोग मैं देखता हूँ कि लाइक मारे बिना चले जाते हैं वीडियो को, तो आप लोग लाइक ज़रूर मार दीजिएगा, वीडियो अच्छी बनाता हूँ यार। और अगर आप लोग पहली बार और इस चैनल पर तो नीचे सब्सक्राइब बटन है उस पर ज़रूर दबा देना, लाल वाला, और बगल में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना, क्योंकि वो नोटिफिकेशन बेल दबाओगे तभी आपके सामने सारी नोटिफिकेशन आएंगी सबसे पहले, ठीक है। तो आइए जानते हैं सब कुछ A to Z। तो दोस्तों सबसे पहले जो हमारे पास क्वेश्चन है मैं अपने ही कमेंट बॉक्स से उठाया हूँ, और यहाँ पे आप देख सकते हो जो इन्होंने नाम नहीं दिया है, H लिखा है सिर्फ, लेकिन इन्होंने इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा है। इन्होंने पूछा है कि भाई मुझे लगता है आप relevel में कितना भी अच्छा कर लो, आपको वो हमेशा लो स्कोर ही देते हैं, मतलब relevel वाले जब तक आप उनका कोर्स नहीं खरीदते तब तक वो आपको पास नहीं करेंगे। आपका हमेशा मार्क्स 150 से कम ही आएगा, चाहे आप कितना भी अच्छा परफॉर्म कर लो। देखिए मैं आप लोगों को डिस्करेज नहीं करना चाह रहा, लेकिन मैं आप लोग को ये बोलता हूँ कि निगेटिव थिंकिंग आप लोग मत रखिए। सबसे पहले आप लोग का मैं डाउट एक लाइन में क्लियर कर देना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो भी ये कोर्स करते हैं, relevel वाले कोर्स देते हैं, वो पेड होता है, लेकिन टेस्ट बिल्कुल फ्री होता है, ठीक है। अभी जो पेड कोर्स करके कई लोग ऐसे होते हैं, मैं बता देता हूँ, जो आप लोग देखे होंगे कि वीडियो में भी इंटरव्यू शेड्यूल होता है, ठीक है, उन लोग की आप लोग इंटरव्यू देखे होंगे, तो उसमें काफ़ी लोग ऐसे हैं जो बिना relevel कोर्स किए ही उन्होंने जो है उसको क्वालिफाई किया है। और मैं बता दूं इतने सारे लोग हैं, इतने सारे कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई करते हैं जो बिना पेड कोर्स करते हैं और वहाँ पे जाके क्वालिफाई कर लेते हैं। तो आप लोग को ये थिंकिंग हटा देनी है कि भाई वो कोर्स में क्या बताएंगे, कोर्स में कोई ऐसे आप लोग को चम्मच से कुछ पिला तो नहीं देंगे, वही चीज़ बताएंगे जो बाकी जगह भी अवेलेबल है, बस आपको मेहनत करनी है। और मैंने भी आप लोग को मटेरियल प्रोवाइड कर रखा है, आप लोग वहाँ पे जाओगे तो आपका आधा काम, मतलब आधा हो जाएगा काम जो है, बिल्कुल आधा हो जाएगा, ईजी हो जाएगा। तो ये चीज़ हटा दीजिए। जो स्किलफुल है, जो यहाँ पे फेज़ 1 फेज़ 2 पास कर लेता है वो सेलेक्ट हो जाएगा। आप ये 100% लिख के रख लो, जो मैं एक्सपीरियंस कहता हूँ और जो बाकी जो क्वालिफाइड relevel के कैंडिडेट्स हैं वो कहते हैं, ठीक है। जो दूसरा क्वेश्चन है वो दिल पवित्र सिंह ने पूछा है और काफ़ी अच्छा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। Thank you very much सबसे पहले बोला है, तो भाई thank you very much वीरे आपको भी। और भाई एक क्वेश्चन है, जैसे कि मैंने फ्रंट एंड की तैयारी कर रहा हूँ, अभी मेरे को कम से कम एक मंथ लग जाएंगे, मीन्स फरवरी में टेस्ट दूंगा, पर तब तक कहीं ये relevel वाले फ्री टेस्ट को पेड ना कर दें। तो इसका तो मैं आंसर आप लोगों को दे ही दिया हूँ। सबसे पहले इसी क्वेश्चन के लिए मैंने डायरेक्ट relevel से बात की थी, क्योंकि इसका आंसर मेरे पास भी नहीं था कि क्या फ्यूचर प्लान है। तो जैसा मैंने बताया कि ये फ्यूचर डिस्क्लोज नहीं कर सकते, लेकिन मेरी जो थिंकिंग है वो अभी इसको लॉन्ग टर्म के लिए फ्री ही रखेंगे, कोई इसमें पेड वाली चीज़ नहीं रहेगी। तो आप बिल्कुल मतलब सेटिस्फाई रहें और जितनी ज़्यादा आप लोग टेस्ट दे सकते हैं उतना ज़्यादा ज़्यादा आप लोग यहाँ पर टेस्ट दीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप देखिए, सोनू कुमार ने पूछा, और ये क्वेश्चन के अंदर सब क्वेश्चंस हैं, हाँ मतलब 3-4 क्वेश्चंस हैं, और मैंने इनको with in like 1 to 2 minutes में इनको रिस्पॉन्स किया था। और अगर सोनू आप देख रहे हो तो आप ज़रूर मुझे कमेंट करिएगा और लाइक भी मारिएगा। और आपके 4 क्वेश्चन जो थे, मैं आर्ट्स का स्टूडेंट हूँ और अभी 12th में पढ़ रहा हूँ, तो मुझे relevel exam देना चाहिए कि नहीं? तो मैं इसका आंसर देता हूँ कि भाई आपको ज़रूर देना चाहिए। आप 12th में पढ़ रहे हो, 11th में पढ़ रहे हो, कहीं भी पढ़ रहे हो, कोई मतलब नहीं है। आपको इंटरेस्टेड है, आप स्किलफुल हो, आप तुरंत जाके यहाँ पर relevel exam पे दो, एटलीस्ट आपको एक्सपीरियंस तो आएगा, ठीक है। यहाँ relevel मना नहीं करता, तो आप अलाउ हो, आप जाके टेस्ट दो, एक्सपीरियंस लो, बाद में कंपनी इंटरव्यू होगी तो देख लिया जाएगा, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है, मुझे कौन सा चूज़ करना चाहिए, like BDA, BAT, front end, back end, ठीक है। तो क्योंकि देखिए आप आर्ट्स के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए नॉन बिजनेस ही सूट करेगा। नॉन बिजनेस के जो टेस्ट हैं तो उसमें 3 आ गए हैं, पहले 2 थे अब 3 आ गए हैं। और इसमें है BDT जो है बिजनेस डेवलपमेंट टेस्ट पहला है, और उसके बाद बिजनेस एनालिटिक्स टेस्ट है, और एक तीसरा आ गया अभी recently APM associate product manager, जिसका मैंने वीडियो बना रखा है। तो भाई तीनों में आप उसमें अप्लाई कर सकते हो। BDA सबसे ज़्यादा डिमांड में है, जो बाकी सारे लोग करते हैं। BAT का जो है मतलब बिजनेस एनालिटिक्स की भी सैलरी सेम है, पर उसमें ज़्यादा लोग नहीं जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन थोड़े डिफरेंट है, मैं आप लोगों को वीडियो में अगला बना दूंगा। और जो APM है उसमें सैलरी ज़्यादा है और थोड़े से हाई लेवल के क्वेश्चंस हैं, उस पर मैंने एक वीडियो बना रखी है, ठीक है, आप यहाँ दे सकते हो। तीसरा है, सर हम ये टेस्ट आफ्टर 12th के बाद दे सकते हैं? बिल्कुल दे सकते हैं, 12th में हो तब भी दे सकते हो, 12th के बाद हो तब भी दे सकते हो। relevel exam की प्रिपरेशन में मुझे कितना टाइम लग सकता है? देखिए वैसे आप प्रिपरेशन करेंगे तो 1 से 1.5 हफ्ते का लगेगा ही लगेगा, आप सिंसियरली करेंगे, लेकिन मैं आपका काम आसान कर दूंगा। मैंने पहले वीडियोस में आप लोग को लिंक दिया हुआ है, 2 ऐसे लिंक जहां से आप लोग को एग्जैक्टली सिमिलर क्वेश्चंस मिलेंगे और आप वहां कमेंट पढ़ सकते हो, टेलीग्राम पे भी देख सकते हो। काफ़ी सारे लोग उस पर पढ़ के एटलीस्ट फेज़ 1 तो उनका निकल ही गया, और कुछ सब्सक्राइबर्स हैं जिनका फेज़ 2 भी निकल गया ऑलरेडी, वो कंपनी उसमें इंटरव्यू दे रहे हैं, ठीक है, ये कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने सारे एग्ज़ाम मतलब सारे क्वेश्चंस का इनको जो है आंसर दे दिया था, तुरंत 1-2 मिनट में ही दे दिया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन स्वास्ति दीक्षित ने पूछा है और इन्होंने पूछा है कि हम hindi यूज़ कर सकते हैं कि नहीं इंग्लिश की बजाय अगले फेजेस में। तो इसका आंसर मैंने ऑलरेडी आप लोग को दे दिया है। relevel से मैंने पूछा था तो उन्होंने बोला कि टोटली सारे इंग्लिश में आएंगे, तो आप लोग को बेसिक इंग्लिश आनी चाहिए, नहीं आती है तो आप लोग एटलीस्ट ट्राई करो, 10 बार 20 बार एग्जाम दोगे आप लोग को ऑटोमेटिकली इंग्लिश तो उतनी आ ही जाएगी जितना आप लोग उसमें देना चाहते हो टेस्ट में, ठीक है।
और राजकुमार ने पूछा है कि सर मैं 10th पे हूँ, क्या मैं पेपर दे सकता हूँ? देखिए बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, लेकिन ये क्वेश्चन मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया और मैं सबसे पहले हैट्स ऑफ करता हूँ राजकुमार आपको। अगर आप 10th पे हो और 10th में अगर आपके पास ऐसा जज्बा है तो वाकई बहुत आप मतलब मैं आपकी हिम्मत की दाद देना चाहता हूँ कि आप वाकई मतलब इंटरेस्टेड हो। और मुझे बहुत खुशी है कि मतलब मेरे चैनल पे आपका कमेंट आया है और मेरे चैनल से कहीं ना कहीं आपको इंस्पिरेशन मिली है कि आप इस relevel में जाके एग्ज़ाम दो। तो सबसे पहले मैं कहूँ कि राजकुमार जी कि आप यहाँ ज़रूर जाइए, आप 10th में हो कोई दिक्कत नहीं, आप 9th 8th कहीं भी हो, किसी भी क्लास में पढ़ रहे हो, आप जाके एग्ज़ाम दो। रीजनिंग एप्टीट्यूड ये वाली चीज़ें जो है आपके लिए बिल्कुल सूटेबल है। उसके बाद की जो फ़ेज़ 2 में उसमें देख लिया जाएगा, ठीक है। एटलीस्ट आप ट्राई करो, ठीक है। और जब आपको एक्सपीरियंस होगा, कई बार दे सकते हो, तो आपको भी हिम्मत आएगी और आप कॉन्फिडेंट होकर उसमें आगे सक्सेसफुल हो सकते हो, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है हमारे पास ऑस्कर क्रिएशन का। ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आप यहाँ देख सकते हैं। सर सिर्फ टेस्ट कंप्यूटर पे बट इंटरव्यू फ़ोन पे दे सकते हैं क्या? मतलब टेस्ट जो है फ़ेज़ 1 और फ़ेज़ 2 वाला हम जो है लैपटॉप पे दे देते हैं क्योंकि उस पर कैमरा वगैरह रहता है, लेकिन क्या इंटरव्यू जो होगा कंपनी का वो हम फ़ोन पे दे सकते हैं क्या? तो देखिए मैंने जो रिस्पॉन्स लिखा था, कंपनी का जो इंटरव्यू होगा उसमें पॉसिबिलिटी है, बट relevel वाले कंप्यूटर के ही दीवाने हैं। तो ये साफ बात है, relevel वाले तो बिल्कुल कंप्यूटर के दीवाने हैं, कंप्यूटर के बिना वो टेस्ट एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो अगर आप दोनों टेस्ट फेजेस क्वालिफाई कर लेते हो, 7 से ज़्यादा स्कोर आ जाता है, उसके बाद कंपनी का जो कॉल आएगा तो आप उनसे पूछ सकते हो और बोल सकते हो, या फिर वो बता सकते हैं कि भाई आप स्मार्टफोन पे ले सकते हैं या फिर कैश में। तो ये टोटली उस कंपनी के इंटरव्यूअर पे जो है डिपेंड करेगा, ठीक है। लैपटॉप पे भी हो सकता है, स्मार्टफोन पे भी हो सकता है, दोनों पॉसिबिलिटी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ऋतिक दास के साथ। ऋतिक दास ने पूछा है और इन्होंने पूछा है कि sir I have had give relevel test few months back, they blocked me because I was using copy for rough work, can I again give test again? They mailed me that I can't reappear in test again, what should I do now, please tell. तो देखिए, आपको ब्लॉक कर दिया गया, आप रफ कॉपी पे कुछ प्रैक्टिस कर रहे थे, देख के आंसर को मतलब उसका उस सवाल का जवाब लिख रहे थे, तो आपको ब्लॉक कर दिया गया। तो देखिए पहली बात तो ये है कि जो मॉनिटर वहाँ करता है वो एक ह्यूमन होता है, ठीक है। ऐसा कि नहीं वो कोई कंप्यूटर या फिर कोई रोबोट है। तो अगर ह्यूमन है, ह्यूमन से एरर होता है, अगर वो देखता है, अगर वो आपको उसको ऐसा लगता है कि आप जो है कुछ चीटिंग कर रहे हो, कुछ सस्पिशियस एक्टिविटी हो रही है, तो वो आप लोग को ब्लॉक कर देगा, ठीक है। कुछ स्ट्रिक्ट प्रॉक्टर होते हैं, कुछ स्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग करते हैं, तो आप लोग को इस चीज़ से सावधान रहना है। आपको क्या करना है, अगर आपको रफ कॉपी लेना ही है तो पहले ही आप इस तरीके का करके दिखा दीजिए कि भाई मेरे पास ब्लैंक एकदम पेज है, मैं इस पर लिखूंगा, इस तरीके से बोल सकते हैं, भाई वो समझ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से करके ही आप लोग उस पर करो, वरना ऐसे इधर उधर देखोगे तो फिर आप सस्पिशियस एक्टिविटीज़ में आ जाता है वो, ठीक है।
और अगला क्वेश्चन है सौरभ सोनी ने पूछा है कि इसमें कंपनी कहाँ पर होती है, इंडिया में या इंडिया से बाहर भी हो सकता है, क्या हम आउट ऑफ इंडिया भी जा सकते हैं क्या? देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे। और मैं बता दूँ relevel से जो हायर होते हैं उसमें काफ़ी सारे MNCs हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, बाहर अब्रॉड में भी इनके ब्रांचेस हैं। तो आप जब इसमें किसी मल्टीनेशनल कंपनी में relevel के थ्रू जाते हो, वहाँ पे काम करते हो, एक्सपीरियंस होता है, अगर आपको जो प्रोजेक्ट मिलता है, जो क्लाइंट होते हैं जो है बाहर के, तो बिल्कुल 100% श्योर शॉट है आपको मौका मिलता है बाहर जाने का भी। और वहाँ जाके बाहर पे आपको सैलरी भी वहाँ पे उसी के हिसाब से मिलती है जो कि इंडियन में ज़्यादा होती है, ठीक है। तो यहाँ पे हाँ बिल्कुल पॉसिबिलिटी, आप वहाँ पे जा सकते हो। MNCs भी हैं और कुछ इंडियन कंपनीज़ भी हैं, दोनों कंपनीज़ relevel में जुड़ी हुई हैं, ठीक है। अनबीटेबल थॉट ने यहाँ क्वेश्चन पूछा है, सर प्लीज़ ये बता दीजिए कि क्या नॉन टेक्निकल वाले भी कर सकते हैं टेस्ट लाइक अकाउंटेंट, अगर कर सकते हैं तो कौन सा टेस्ट प्लीज़, ठीक है। तो अगला जो ये अनबीटेबल थॉट ने ये बोला है, तो आपके लिए बता दूं नॉन टेक्निकल वालों के लिए 3 सेक्शन है, ठीक है। BD जो बिजनेस डेवलपमेंट टेस्ट है, बिजनेस एनालिटिक्स टेस्ट है, और एक जो लास्ट है अभी आया है APM है। तो अभी आपको जो है अगर आप अकाउंटेंट के हैं, ठीक है, आपको नॉन टेक्निकल है, आपको सेल्स में जाना है, तो आप पहला वाला सबसे पहले जाइए, बिजनेस डेवलपमेंट टेस्ट में जाइए। एनालिटिक्स में अगर आपको थोड़ा स्टैटिस्टिक्स और कैलकुलेशंस वगैरह आपको आता है, ठीक है, मैथ्स में स्ट्रांग हो, तो आप जो है बिजनेस एनालिटिक्स में आप जा सकते हो, ठीक है। बहुत ज़्यादा टेक्निकल नहीं है ये, बिल्कुल बिजनेस डेवलपमेंट की तरह ही है इसका सिमिलर। लेकिन अगर आप जो है ज़्यादा सैलरी में चाहते हो, 25 LPA चाहते हो, एसोसिएट प्रोडक्ट मैनेजमेंट में आपको जाना चाहिए, वो भी नॉन टेक्निकल है और इसमें आप लोग का जो है क्वेश्चंस थोड़ा सा इसमें डीप आता है, ठीक है, टेक्निकल नहीं आता, डीप आता है, ठीक है, आपको थोड़ा उसमें समझना पड़ता है। तो उसका भी मैंने वीडियो बना रखा है, उस पर आप लोग जाके देख सकते हो। तो इन तीनों में से आप लोग उसमें चूज़ कर सकते हो अपने इंटरेस्ट के मुताबिक, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है शुभम गडेकर ने पूछा है कि anyone has 1 year experience and got placed through relevel, will that experience be considered for salary increment. ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे सिर्फ फ्रेशर ही नहीं भरते हैं, यहाँ पे वो लोग भी भरते हैं जो ऑलरेडी कहीं जॉब कर रहे हैं और वो चाहते हैं relevel के थ्रू मैं जॉब करूँ और क्वालिफाई करूँ और अपनी जो है एक्सपीरियंस बढ़ा के सैलरी भी इंक्रीमेंट पाऊँ। तो यहाँ बिल्कुल हो सकता है अगर आप मान लीजिए 2 साल एक्सपीरियंस है, आप ऑलरेडी जॉब कर रहे हो, आपने relevel क्वालिफाई कर लिया, अब आपको कंपनी बुला रही है और आप उनको बताते हैं कि भाई मेरा पैकेज इतना है, सपोज़ मेरा 10 LPA है, 10 LPA है जो मैं यहाँ करंटली कंपनी में काम कर रहा हूँ, तो कंपनी आपको सामने से relevel की जो कंपनी है एसोसिएटेड, वो आपको ज़रूर 10 LPA से ज़्यादा देगी और भी ज़्यादा पर्क्स एंड बेनिफिट देगी आपको लेने के लिए। और कई सारी कंपनियां इसीलिए ये कंपटीशन होता है कंपनियों में और वो अपना पे स्केल बढ़ा देते हैं। तो बिल्कुल आप एक्सपीरियंस है तो आप बिल्कुल जाना चाहिए आप लोग को, और उसमें नेगोशिएट किस तरीके से करते हैं सैलरी का, ये टोटल आप लोग पे डिपेंड करता है। अगला सवाल है दोस्तों सुपर सुपर का, इंग्लिश में कमज़ोर है तो क्या टेस्ट hindi वाले भी दे सकते हैं? तो इसका मैंने बता दिया कि भाई hindi वाले दे सकते हैं, लेकिन आपको इंग्लिश बेसिक आनी चाहिए, आप उसको समझना चाहिए क्या चीज़ लिखा है क्या, इतना भी वो नहीं होना चाहिए। और अगर नहीं आती तो आप लोगों को तो इस पर प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस नहीं कर पा रहे तो एटलीस्ट इसी तरीके से 10 बार इस क्वेश्चन को दे दो, इस टेस्ट को, आप लोग को 11वीं बार आपको समझ में आ ही जाएगा। तो इससे डरना नहीं है, keep on trying and don't give up, ठीक है। अगला क्वेश्चन है निकी शर्मा की, सर relevel exam पूरा क्लियर करने के बाद अगर कंपनी का इंटरव्यू होता है और हम अगर वहाँ सेलेक्ट नहीं होते हैं तो क्या relevel टेस्ट दोबारा देना होगा? तो देखिए ये भी बहुत अच्छा सा सवाल है और काफ़ी सारे लोग इस डाउट में रहते हैं। अगर आप एक बार सपोज़ आपने 750 स्कोर कर दिया, 700 के ऊपर, आपको कंपनी 10 कंपनियां आएंगी आपको और आप लोग को एक हफ्ते में ये सारी जो है कंपनियां जो है कनेक्ट करेंगी। अगर एक कंपनी में होता है आपका दूसरा कंपनी में शेड्यूल रहेगा, तीसरे दिन आपका तीसरे कंपनी में, चौथी कंपनी में, एक दिन में 2-2 3-3 भी कंपनियां आपसे इंटरव्यू लेंगी। तो ऐसा नहीं है। और आप लोग का कहीं ना कहीं जो किसी कंपनी में आप उस relevel स्कोर की बेसिस पे आपका सिलेक्शन हो ही जाता है। सो बिल्कुल एश्योर्ड रहिए, बस आपको क्वालिफाई करना है, सिलेक्शन कहीं भी आपकी प्लेसमेंट हो ही जाएगी। तो दोस्तों ये सारे सवाल थे जो मुझे बहुत ही मैंने छांट के अपने कमेंट बॉक्स से यहाँ पे आपके सामने ले आया हूँ। और मुझे लगता है कि अभी भी बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस रहे हैं आपके मन में अभी भी हैं जो आप लोग को परेशान करते हैं, तो आप मुझे ज़रूर यहाँ नहीं तो टेलीग्राम पे ज़रूर बताइएगा, कमेंट में मुझे लिख के बताओ और क्या चीज़ आप लोग को दुविधा है, आपके मन में क्या डाउट है और आप अगला किस टॉपिक पे चाहते हो relevel पे, ठीक है। आप ऐसा क्या और चीज़ चाहते हो जो मैं कर सकता हूँ आप लोगों के लिए, मैं उस पर ज़रूर कोशिश करूँगा। तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो एक लाइक मार देना, और अगर आप लोग पहली बार आ रहे हो इस चैनल पे तो मेक श्योर नीचे जो लाल वाला सब्सक्राइब बटन है उसको ज़रूर दबा देना, बगल में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना। और अगर आप लोग टेलीग्राम चैनल पे नहीं हो तो जल्दी से जाओ वहाँ फॉलो करो, क्योंकि बहुत सारे jobs मैं वहाँ पे डेली डालता रहता हूँ, वहाँ भी आपकी जो है अपॉर्चुनिटी हो जाती है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye and take care.